इस वीडियो पे आप देखेंगे एक बहुत ही खूबसूरत दुपट्टा डिज़ाइन। ये डिज़ाइन एक्चुअली एक साइड पे होगा और बहुत ही ब्रॉड होगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इसके नीचे या दुपट्टा के नीचे इस तरीके से आप कार्डबोर्ड रख सकते हैं अगर आपकी दुपट्टा थोड़ी थिक टाइप की है, या फिर आप इस तरीके के फ्रेम का भी यूज़ कर सकते हैं। और कलर के लिए यहाँ आप आ, मैं यहाँ फेविक्रिल की कलर यूज़ कर रही हूँ, बट आप अपने पसंद के कोई भी ब्रांड की कलर यूज़ कर सकते हैं। फैब्रिक कलर, एक्रेलिक कलर या फिर पार्ल मेटालिक कलर, इसका भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसमें थोड़ी ग्लिटरी शाइन है। तो यहाँ मैं ऑरेंज कलर यूज़ कर रही हूँ और ये ब्लू ढक्कन है, ये फैब्रिक कलर, आप एक्रेलिक का भी यूज़ कर सकते हैं। और ब्रश देख सकते हैं, ये है चार नंबर की फ्लैट ब्रश, इससे ही ये पेंटिंग होगी, ये चिकर पेंटिंग, ये राउंड ब्रश से नहीं होती है। बहुत आसान है, आप देखिए इस तरीके से आपको करना है। अगर आप और थोड़ी ब्रॉड डिज़ाइन चाहते हैं तो आप छः नंबर या आठ नंबर के ब्रश यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से एकदम साइड तक, एकदम पूरे लंबाई तक इसको करना है हमें। बहुत आसान है, आप देख सकते हैं, ऑनेस्टली बहुत ही आसान है। मैं <laughs> ऐसे बोल रही हूँ इस तरीके से नहीं, अब बना, अब जब ट्राई करेंगे तभी आपको पता चलेगा, बहुत आसान है। और कलर मैं यहाँ ऑरेंज कलर यूज़ कर रही हूँ, वाइट येलो के ऊपर ऑरेंज, ये बहुत दोनों ही बहुत ब्राइट कलर है, अच्छा लग रहा है। आप साइड पे पेंसिल से मार्क भी कर सकते हैं तो फिर ज़्यादा आसान होगा, उसके साइड के आ, उस साइड ज़्यादा बाहर नहीं जाएगी फिर। और कलर मनपसंद के कलर यूज़ करिए, डार्क कलर के ऊपर थोड़ी लाइट कलर से करें और लाइट कलर के ऊपर थोड़ी डार्क कलर से करें। तो आप देख सकते हैं यहाँ मैंने तीन लाइन किया है, थ्री लाइंस, बट आप चाहे तो और एक लाइन एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं या फिर आप एक्स्ट्रा और एक कम भी, भी कर सकते हैं, जैसे दो लाइंस भी आप बना सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा ब्रॉड है इसलिए मैं एक साइड पे आ, कर रही हूँ दुपट्टा के। एक साइड पे हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हमारी आ, ये मैं यहाँ अल्ट्रामेरिन ब्लू कलर यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास एक्रेलिक कलर के अल्ट्रामेरिन ब्लू कलर है तो उसका यूज़ बिल्कुल ना करें, स्पेशली कपड़ों के ऊपर, क्योंकि वो ही कलर आफ्टर वॉश छूट जाती है, बहुत प्रॉब्लम होती है, बहुत बुरी तरीके से मेरे साथ काफ़ी बार हो चुकी है। बट अगर आपके पास फैब्रिक की फैब्रिक कलर के अल्ट्रामेरिन ब्लू कलर है तो आप यूज़ कर सकते हैं, बहुत सुंदर है, वो कुछ नहीं होती है, उससे कलर बिल्कुल नहीं छूटती है। तो देखिए ये हमारी हो गई। अब इस साइड पे सेम होगा जैसे कि हमने पहली बार की थी ना चिकर पेंटिंग को, उस तरीके से सेम तरीके से करना है। देखिए, আর তোমরা বাঙালি হলে আমায় বাংলায় কমেন্ট করতে পারো, কি জানতে চাও বলতে পারো, সব প্রশ্নের উত্তর বাংলায় পেয়ে যাবে। বাংলায় কাটিং স্টিচিংয়ের ভিডিও আর যদি ব্লগের ভিডিও দেখতে চাও সেই চ্যানেলের লিঙ্কটা ডেসক্রিপশনে আছে, একবার দেখে নিও। तो यहाँ पर भी सेम तरीके से करना है। और उसके बाद देखिए इस तरीके से मैं यहाँ फिर से और एक लाइन ड्रॉ कर रही हूँ, वो भी सेम कलर से। ये थोड़ी ब्रॉड होगा।
और इसके लिए मैं यहाँ दस नंबर के फ्लैट ब्रश यूज़ कर रही हूँ। तो ये हमारी तो कंप्लीट हो गई है। अब इसके ऊपर मैं एक्चुअली सोच रही थी फ्लावर बनाऊंगी, बट इसके साथ फ्लावर मैच नहीं हो रहा है क्योंकि ये ऑलमोस्ट जियोमेट्रिकल की पेंटिंग है। तो मैं सोची इसके ऊपर वार्ली पेंटिंग कर देती हूँ। Warli Character जो होती है, वार्ली फिगर, तो वो ऑलमोस्ट ये चिकर पेंटिंग के साथ बहुत मैच होगी। आप देख सकते हैं ये भी ट्रायंगल की तरह है। तो एक्चुअली मेरे पास में मेरा बेटा था तो वो थोड़ा सा पुश किया तो ये पेंटिंग थोड़ी सी ख़राब हो गई है, बट आप बहुत धीरे धीरे <laughs> कर लेना। और इस तरीके से आप कर सकते हैं। वार्ली ये जो कैरेक्टर है बहुत आसानी से आपको बन जाएगी। और इसके लिए मैं दो नंबर की राउंड ब्रश यूज़ कर रही हूँ। बहुत आसान है। अब इसके अंदर कलर फिल कर दीजिए। तो इस तरीके से आ, हाँ, यहाँ मैंने थोड़ी गलती कर चुकी हूँ क्योंकि ये हैंड थोड़ा ज़्यादा लंबा हो गई है। तो इस तरीके से पूरा ऊपर को आपको कंप्लीट कर देना है। और अगर आपको लगता है कि ये बहुत ज़्यादा हेवी है तो इसको आप स्किप भी कर सकते हैं। आप वो चीकर के साथ ही उसको रख सकते हैं। इसको अगर बहुत हेवी लगे तो स्किप करें। बट अगर आप बहुत ज़्यादा ब्राइट, आई मीन बहुत ब्रॉड और बहुत खूबसूरत चाहते हैं तो इसको ज़रूर ट्राई करें। तो इस तरीके से पूरा कंप्लीट कर देना है। और ध्यान रहे कलर आपके हाथ पे ना लग जाए, क्योंकि हाथ से कलर गलती से बहुत बुरी तरीके से ड्रेस के इधर उधर लग जाती है। तो ये जो गैप है, इसके गैप के अंदर मैं ऑरेंज कलर कर रही हूँ। आप देख सकते हैं इसके ऊपर मैंने ज़्यादा कुछ कलर भी यूज़ नहीं किया है। और पेंट के बाद 24 आवर्स के लिए इसको ऐसे ही रख दीजिए। उसके बाद बैक साइड भी एक बार प्रेस कर लेना। और इसको हमेशा हाथ से ही प्रेस करें, हाथ से ही वॉश करें, <laughs> सॉरी। तो ये देख सकते हैं after complete. Thank you so much for watching this video. Have a very very good day. Video अच्छी लगने से एक बार लाइक ज़रूर कर देना। बाय।